सरकारी बसों में सभी ने सफर किया होगा, सफर के दौरान कंडक्टर से टिकेट लेना पड़ता है अब तो ऑनलाइन टिकेट का भी विकल्प है, लेकिन करनाटक में एक महला के साथ साथ एक मुर्गी के बच्चे को भी टिकेट लेना पड़ा मामला करनाटक के शिमोगा का है जहां राज्य सड़क परिवाहन निगम की बस के कंड़क्टर ने एक महला के साथ उसकी खरीदे गए चूजे का भी टिकेट काट दिया चूजे का पूरे 52 रुपए का टिकेट कटा दरसल करनाटक राज्य सड़क परिवहान निगम की बस में महिला अपने परिवार के साथ चड़ी थी चलती बस में कंड़क्टर ने सवारी से किराया मांगा तो महिला ने खुद समेथ परिवार के दो अन्य सदस्यों के 303 रुपए दे दिये लेकिन जब कंड़क्टर की नजर महिला के पास रखे चूजे पर पड़ी तो उसने उसका भी आधा टिकेट देने को कहा जुस पर के सार्टी स्टाफ ने कहा कि बस में अगर कोई जीव सफर करता है उसे टिकेट देना पड़ता है जुसके बाद महिला को 52 रुपए का टिकेट कटाना पड़ा